Hello students, welcome to my channel. आज हम इस वीडियो में देखेंगे Grade 9 मोशन चैप्टर की introduction. तो what is motion? तो मोशन क्या होता है? हमने देखा होगा कि हम कहीं जाते हैं कार से तो हम एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो कुछ टाइम लगता है और कुछ डिस्टेंस भी हम ट्रैवल करते हैं। हमने देखा है कि जो ट्रीज़ है और जो पोल आते हैं बीच में वो स्टेशनरी रहते हैं। Birds, buses, car, ship, aeroplane ये सब मूव करते हैं और बाकी कुछ कुछ ऑब्जेक्ट्स हैं वो स्टेशनरी रहते हैं। जो एरोप्लेन है वो हमें सपोज़ दिल्ली से मुंबई ले जाता है तो वो तीन घंटे में लेके जाता है और कार, ट्रेन से अगर हम दिल्ली से मुंबई जाएंगे तो उसके लिए ट्वेल्व टू फोर्टीन आवर्स लग जाते हैं। बस से अगर हम कहीं ट्रैवल करते हैं तो उसके लिए और ज़्यादा टाइम लग जाता है, कार से अगर ट्रैवल करें तो। तो ट्रैवल जब हम करते हैं, कहीं पे भी हम जाते हैं, अगर हम हमारे घर से शॉपिंग सेंटर भी जा रहे हैं तो हमें कुछ टाइम लगता है और हम कुछ डिस्टेंस पे ट्रैवल करते हैं और कुछ डिस्टेंस को ट्रैवल करने में कुछ पर्टिकुलर टाइम तो लग ही जाता है। तो ये जो सारा होता है वो क्या है, ये सब रिलेटेड टू मोशन है। तो मोशन क्या है? तो movement of a body is called motion. कोई भी ऑब्जेक्ट जो मूव कर रही है उसे कहेंगे मोशन में है वो ऑब्जेक्ट। तो वो जो ऑब्जेक्ट जो मूव कर रहा है वो किसके किसके अकॉर्डिंग मूव कर रहा है? कोई भी स्टेशनरी ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग मूव कर रहा है। सपोज हम मूव कर रहे हैं यहाँ एक from point A to point B और कोई ट्री होता है वहाँ पे, तो उस वो ट्री जो स्टेशनरी है उसके रेफरेंस में हम एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक मूव कर रहे हैं। तो हम जब भी मोशन को लेते हैं तो हम एक रेफरेंस पॉइंट बनाते हैं जिसके जिस जिसको हम सेंटर में रखते हुए देखते हैं कि हम कहाँ पे मूव कर रहे हैं और हमें कितना टाइम लगता है उसको मूव करने में और कितना डिस्टेंस हम मूव कर रहे हैं। तो दूसरा आता है कि ऑल्सो ये पहला पॉइंट हम क्लियर होता है कि all moving object change their position with respect to time. हमेशा हम कुछ भी डिस्टेंस ट्रैवल करेंगे तो हमारी पोजीशन चेंज होगी और उस पोजीशन को चेंज करने के लिए हमें थोड़ा तो टाइम लगता ही है। तो वो जो टाइम लगा और जो हमने पोजीशन चेंज करी वो होती है मोशन। अब अब दूसरी जो बात आती है कि सपोज़ हम ले कि एक जो घड़ी होती है, घड़ी जो चलती है ना हमारे घर में, घड़ी में तीन कांटे होते हैं। एक तो सेकंड्स का कांटा होता है, एक मिनट का होता है और एक आवर का कांटा होता है। तो इन तीनों कांटों में डिफरेंस क्या है कि सेकंड्स का जो कांटा होता है वो हमें उसका मोशन बहुत ही क्लियरली दिखाई देता है क्योंकि वो बहुत फास्ट मूव कर रहा होता है।
और जो मिनट का जो का, जो हैंड होता है वो हमको दो तीन मिनट के बाद मालूम पड़ता है। जब वो थ्री पे से फोर पे आता है या थ्री पॉइंट थ्री और फोर के बीच में जब आता है तब हमें पता पड़ता है कि नहीं, मिनट का हैंड मूव कर रहा है। तो उसके लिए हमें थोड़ा वेट करना पड़ता है। और आवर का हैंड मूव कर रहा है कि नहीं कर रहा है ये देखने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, आधे घंटे बाद या पंद्रह मिनट बाद चेक करना पड़ता है कि आवर का हैंड मूव हुआ या नहीं। तो इस इसी इस रिलेशन से अगर हम समझे तो मोशन क्या है, तो मोशन है कि जो बॉडी जो मूव करती है वो अपनी पोजीशन जो चेंज करती है वो विथ रिस्पेक्ट टू टाइम करती है। इसीलिए सेकंड्स का जो हैंड है वो अपनी पोजीशन चेंज कर रहा है, बहुत जल्दी जल्दी चेंज कर रहा है तो हमें जल्दी दिखाई दे रहा है। मिनट का हैंड उससे कम कर रहा है तो हमें थोड़ा टाइम के बाद दिखाई देता है। और आवर का हैंड को देख चेंज देखने के लिए उसको पंद्रह मिनट बीस मिनट के बाद देखना पड़ता है कि वो पोजीशन चेंज किया कि नहीं किया। तो तो कोई भी बॉडी जो मोशन में है वो अपने उसका जो हम कैसे निकालेंगे, हम कैसे पता करेंगे कि वो मोशन में है, तो उसकी position change with respect to time हम निकालेंगे, तब हमें पता पड़ेगा कि वो जो ऑब्जेक्ट है वो मोशन में है। तो इसके लिए ये जो है कि when body moves, body moves with respect to its position and change with the time. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है मोशन की। I hope आपको ये समझ में आई होगी। Thank, अगर आपको पसंद आए तो लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you, thanks for watching.